राम मंदिर राम मंदिर राम मंदिर क्यों जगा देता है हम राम को क्यों पूछते हैं यार हजारों लाकों करों रुपया अगर आयोध्या में खर्च हो रहा है तो उससे कितने लोगों की शिक्षा हो जाती यह पथर भी पिश्मास क्यों जगा देता है हम राम को क्यों हो सकते हैं हमारे नेता अपना इलाज कराने के लिए अपने इलाज कराने के लिए बंबे जाते हैं भीक जाते हैं नहीं लगी हला पाएंगी आप करें ना बात के सारी भी आज 28 से 30 वरस की हो गई 30 वरस से हो सकता है पांच वरस बाद मुझे हो सा गया होगा 25 वरस से तो ऐसा ही देख रहा हूं कि हमरा बिहार में बदलाव कुछ नहीं हुआ है आप मिला न पॉइंट के सारी भी आप इसमें दोस्त हम सरकार को नहीं देंगे क्योंकि हमारे पास रोजी नहीं है हम अपनी रोजी ढूड़ते हैं वो चाहे हमें नसा में मिले या बुराई करके मिले या किसी का मडर करके मिले हमारे पास अगर रोजी होते हमारे पास काम होता हमारे पास किसी का विश्वास होता तो सायद आज हम भी बेकार नहीं होते किसी फैक्टरी में अपने ही जीला में अपने ही घर में काम करते हैं तो जब इंसान बेकार होता है तो गलत काम करता है अच्छा आगे सुनिया तो ग यहों दईब नौ तो जब हमारे पास अपना वर्क होता हमारे पास फिक्ट्रिया होती तो आज हमारे भी compat की अउरते अपने पती के लिए तरस्ती नहीं कि होली में आеромी औभाॉली मनाते हमें डिपाउली मनाने के लिए किसी का परमिशन लेना पढ़ता है किसी से लेटर देना पड़ता है कि सर हमको जाना है अपने बीबी के पास च्छठ आ गया है तो हमें तो तेवहार मनाने की भी अजादी नहीं मिलती है ऐसा ऐसे राजे में हम पाइदा हो गए है हमें ऐसे राजे नफरत नहीं है लेकि यहां के सिस्टम से मुझे प्रद है कि हांके सिस्टम हमें कहीं का नहीं छोड़ा कहीं लेही नहीं गया इनका एक ही काम है कि अगर एलेक्शन के बार है मैं इलो रोज मिली अगर एलेक्शन बार आ जहां बार है कि चीवरा खात-खात-फेट मॉल हो जाई खुब खाई बरवची होगा लेकि यही एलेक्शन बीटते ही एक भी आदमी हां जो आपकी दर्दों को समझता है मैं किसी राजनेता पर उंगली नहीं उठा रहा हूं मैं सिस्टम पर बात कर रहा हूं मुझे दूख होता है इस जमीन को देखा तो मैं अपने प्लेस बाबा स पर बनाया है वह बदलने के लिए आपको अपने आपको बदलना पड़ेगा तब सिस्टम बदलेगा क्योंकि सिस्टम चलाने वाले आप है आप उनको अधिकार देते हैं सिस्टम चलाने के लिए ताहरा पहिसा से फरचूनर लगे खेसारी लाल चड़े ले खेसारी के कल से सुनल बन कर देवार खेसारी के आउकात नजर आ जए कि खेसारी तो कितना बड़े इस्टार हुआ हूँ मैं अपनी बाते कर रहा हूं तो जब खेसारी लाल यादों की आउकात आपके हाथों में हैं मेरा भविश आपने ताई किया है एक दूद भेष्मे वाले बेटा एक लीटी बेष्मे वाले बेटा इस्टार आपने बनाया ना मेरे पिता जी कभी मेरा सेनिमा नहीं देखते हैं लेकि आप लोग अपने वह आपको चुनना है कि आप जाना कहा चाहते हैं एक पथर भी पिश्मास क्यों जगा देता हैं एक राम को क्यों पूछते हैं यार। पथर में भी भगवान धूग लेते हैं और हम इंसान होकर एक इनसान को नहीं बदल सकते हैं। वाख्य सारी भाईया पहले तो हम इस तालियों से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो सब्द आपके मुँझ से जो निकला है और यही शब्द सायद मनीशक से बोलते थे ना यही शब्द जो जितनी भी शब्द आपने बोला कि बिहार के सिस्टम ने बिहार को अगर बिहार में रोजगार होता फैक्टरी होता तो सब होली दिवाली में बाहर नहीं जाता यही सब न बोले कि सब अपना बिहार में लिये हैं वो सब आप बिहार में लेते और इतना अच्छा बात बोले कि यहां जो फिल्ड है यह जो फिल्ड में अगर फिल्म सिटी बन जो जेल में चल गए बोलने की वजा से और जिस समय मनीज कस्यप जेल में गए उस समय जब आपके और आपके जैसे तमाम बरे लोगों की बोलने की बारी थी मनीज कस्यप को सपोर्ट करने की बात थी तो कहां थे उस समय आपको लगा कि मनीज कस्यप गलत है तो सही है तो गलत तो सही है उस समय नहीं दिखा कि बिहार का सिस्ट मैं खेसारी लाली आदब का भी रोद नहीं कर रहा हूं बलकि इस वीडियो के बाद तो मेरा दिल गदगद हो गया कि हां भाई खेसारी लाली आदब सच में सच में बहुत अच्छा इंसान है बहुत अच्छा इंसान है खेस बहुत सारा लोगों गली उठाएगा यह सोच करके कि बिहार सरकार को खेसारी लाली आदब क्यों बोला खेसारी लाली आदब तो यादब है जितना भी यादब भाई लोग है जो थोरा सा जातिवाद करने वाले सभी यादब लोग जातिवाद नहीं करते हैं मेरे बहुत सारे फ्रेंड है जो यादब जाती के और बहुत अच्छे सोच के वो लोग है वो यादब भाई लोगों को क्या लगेगा जो जातिवाद करता है कि जो खेसारी लाली आदब है देखो तेजसवी आदब को टार्गेट कर दिया खेसारी लाली आदब तेजसवी आ जोगों को समझ में नहीं आएगा जो जातिवाद करते हैं बिहार में बिहार परबाद सिर्फ इसलिए है क्योंकि बिहार के सिस्टम में बैठा इंसान सही नहीं है और एक बार बिहार का सिस्टम बदल जाएगा तो बिहार की तस्वीरे बदल जाएगे लेकिन हां सिर्फ बिह बिहार में फैक्टरी लग जाने से, सिर्फ बिहार में रोजगार मिलने से बिहार नहीं बदलेगा, जब तक बिहार का एक एक आदमी का सोच नहीं बदलेगा, तब तक बिहार नहीं बदल सकता है, मैं कुछ वीडियो लेकर आ रहा हूँ बहुत बहुत अलग पैमाने पे, जि बहुत बरा हम चीज लेकर घूमने जा रहे हैं बाहर, आपके लिए घूमने जा रहे हैं, सचाई दिखाने जा रहे हैं बाहर से, यह नहीं दिखाएंगे कि देखिए इस रोड में भरस्ट चार हो गया, गरीव आदमी हो गया तो इसको मदद कीजिए सरकार, इस सब नहीं, हम आपको वो सचाई दिखाएंगे कि आखिर में इनसान आज गरीब क्यूं है, बिहार का प्रतेक ब्यक्ति गरीब क्यूं है, आखिर बिहार में इतनी बेरोजगारी क्यूं है, यहीं हम आपको रोड पर उतर कर, सामने एकदम लाइव दिखाएंगे, बस कल से तयार हो लेकिन दो साल पहले की वीडियो है, तो मुझे यह प्रस्ण है सिर्फ खेसारीलाल यादव जी से, कि दो साल पहले आप ये वीडियो स्टेज पे बोले थे आप बात, और मनीज कस्यप अभी एक साल पहले जब जेल में गए थे, तो उस समय यही सब चीज आपको सोचना चा लोग है, जो वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, और वीडियो को बिना पूरा देखे हुए ही, कॉमेंट में आके छेर देते हैं, तो किर्पिया पहले वीडियो को पूरा देखा कीजिए, और उसके बाद ही कॉमेंट में छेरा कीजिए, तभी आपको समझ में आएगा, अन्या था उस छेरे हुए अब जिष्ट पदार्त कुम आपके घर डिलिवरी करवा देंगे ठीक है और बाकी जितने भी हमारे दर्शक है बहुत सपोर्ट कर रहे है थैंके सो मच फदेश आप लोग बहुत सपोर्ट भी कर रहे हैं तमाम बरे भाईया छोटे भाई सभी को तह दिल से धन्यवाद करता है यह सौर आरिया सिंग अज के लिए इतना ही है मिलता है फिर नए वीडियो के साथ कल और कल थुरा सा हो सकता है तो अलग टाइब का वीडियो मिलेगा अश्रिवाद देते रहे है प्यार देते रहे हर अर महादेव